सड़क के दूसरी तरफ हम पहुंच गए और दूसरी तरफ से आपको दिखाएंगे कि किस तरह से आर्मी ने हर तरफ अपना फ्रंट लाइन को तैयार किया है। दोनों तरफ, एक तरफ अगर ग्राउंड के लोग जो आर्मी है वो तैयार तैयार है, तो दूसरी तरफ हमले करने के लिए तोप, टैंक, बख्तरबंद गाड़ियां और जो वॉर टाइम के लिए फ्रंट लाइन तैयार किया जाता है उसकी तैयारी हमास के कमर तोड़ने के लिए है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, हम दूसरी तरफ से आए हैं और ये देखिए कितना धुआं गुब्बार सामने में दिख रहा है। अगर कैमरे पे नजर आ रहा होगा तो लगातार गाजा की तरफ यहीं से हमले किए जा रहे हैं। बड़ी-बड़ी गाड़ियां जो होती हैं इजराइल आर्मी की, जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स होते हैं वो यहाँ तैनात हैं। टैंक, तोप और दूसरी गाड़ियां, बख्तरबंद आर्मी की ट्रकें आपको दिख रही होंगी। जो जो देखिए यहाँ से आपको दिखा दिखा रहे हैं, गाजा बॉर्डर दूसरी तरफ है और इधर ये हम अब ऊपर की तरफ जा रहे हैं। लगातार इस सड़क पे यही हाल है, हर तरफ आपको दिखेगा वो धुआं गुबार उठता हुआ दिख रहा है। उधर गुबार अब करम आपको दिखा रहे हैं वो दिख रहा है। तो दूसरी तरफ इधर आपको हमारे राइट साइड में एक बार करम आपको हर वो तस्वीर ला रहे हैं। राइट साइड में आप देखेंगे कैसे पूरी आर्मी और पुलिस दोनों तैनात है हर जगह पे। आगे हर कुछ कुछ जो ब्लॉक है, ये रेड लाइट है, रेड लाइट के लेफ्ट की तरफ हम नहीं जा सकते, जाने की मनाही है। यहाँ ठहर के शूट नहीं कर सकते हम लोग कैमरे से, उसकी मनाही है। लेकिन यहाँ भी अभी बढ़ाया गया है, यहाँ आर्मी के लोग हैं, यहीं सब मूवमेंट कई बार किया जाता है। बहुत लोग दिखते हैं, अभी थोड़े कम दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ तैनाती रहती है। और दूसरी तरफ धुआं और गुबार एक बार फिर आपको दिखा दे इस तरफ से, मूव, धुआं और गुबार दिखा दे इस तरफ से, किस तरह से आर्मी की आर्मी की गाड़ियां आपको सड़क पे अब आती हुई दिख रही हैं। बाईं तरफ देखिए, ये इस तरह से ये सड़क पे या ऐसा ही तोप में लगने वाले जो गोले होते हैं उनकी संख्या देखिए। इसीलिए हमें कहा गया था कि हट जाइए आप। आप ये तस्वीरें एक्सक्लूसिव देख रहे हैं News18 इंडिया पे। आने की मनाही के बावजूद, संवेदनशील इलाका होने के बावजूद हम बस मूवमेंट के साथ आपको दिखाते हैं ताकि लोकेशन का वॉयलेशन ना हो हमारी तरफ से। ये गाड़ियां देखिए सड़क पे इसी तरह से आर्मी के वाहन जो हैं वो चलते रहते हैं। दूसरी तरफ अभी आपने देखा कि तोप और टैंक के जो गोले होते हैं वो लगाए गए, वो आपको दिख रहे थे गाड़ियों पे जाते हुए।
और यहाँ से कुछ दूर आपको दूसरी तरफ फिर दिख जाएगा एक आर्मी की गाड़ी आते हुए। तो इसी तरह से जो बॉर्डर का, बॉर्डर की मेन सड़क है ये, और यहाँ से बॉर्डर 800 मीटर 500 मीटर से लेकर पूरे इस हाईवे पे 7 से 8 किलोमीटर तक दूर है गाजा का। इस तरह से इस ये रोड गुजरती है इस बॉर्डर से, और वहाँ से हम वो तस्वीर आप तक पहुँचा रहे हैं ताकि आप समझ पाएँ। उधर गाजा की तरफ से धुआं उठता हुआ आप देख रहे हैं, वो गाजा पे हमला किया गया है। 320 हमले, हवाई हमले किए गए हैं गाजा पर। जो उनके स्ट्रक्चर है हमास का, उसको तोड़ा गया है। और तोप और टैंक से भी जिस फ्रंट लाइन को हम दिखा रहे थे वहां से भी हमला किया जाता है। और ये पूरी सुनसान सड़क है, कुछ गाड़ियां यहाँ देखने को मिलेंगे, बीच-बीच में बहुत जगह ब्लॉक है। और वो तमाम चीज़ें हम आपको दिखा रहे थे गाजा बॉर्डर से, ताकि आप समझ सके कि युद्ध के सत्रहवें दिन में क्या स्थिति है इस पूरे इलाके में।